हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। आज की इस क्लास में हम समझेंगे कि रेशो को Percents में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। कई बार आपको Quantities की रेशो बताई गई होगी, उस रेशो को हम परसेंट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हम कहें कि एक स्कूल में 840 स्टूडेंट्स हैं और वहाँ पर जितने बॉयज़ हैं और जितनी गर्ल्स हैं उनकी रेशियो है three is to one. That means for every one girl there are three boys. जितने, जितनी लड़कियाँ हैं उसके तीन गुना बॉयज़ हैं। तो इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं इनटू परसेंटेजेस। तो ये क्या रेशियो बनी? Boys is to girls ratio बनी three is to one. For every one girl there are three boys. तो टोटल कितना होगा इसका? थ्री प्लस वन फोर। तो बॉयज कितने होंगे? रेशो क्या बनेगी? थ्री अपान फोर। ये टोटल नंबर है और ये पार्ट है। और गर्ल्स क्या होगा? One upon four, because three upon four plus one upon four is equal to one. ये उसके पार्ट्स हैं तो, और होल है वन। रेशो में जब भी हम रेशियोज को ऐड करते हैं, सभी रेशियोज को ऐड करते हैं, आंसर बनता है वन। जैसे परसेंटेजेस को ऐड करेंगे तो आंसर बनता है हंड्रेड परसेंट। तो अभी हम क्या करेंगे, थ्री बाई फोर को हमको मालूम है कैसे कन्वर्ट करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे सेवेंटी फाइव परसेंट। तो one by four into hundred twenty five percent. ये बॉयज़ हैं, ये गर्ल्स हैं। तो रेशियो जो थी थ्री इज टू वन, उसको हमने जब कन्वर्ट कर दिया तो बॉयज़ बने सेवेंटी फाइव परसेंट, गर्ल्स बनी ट्वेंटी फाइव परसेंट। और इससे हम उसका जो है नंबर भी निकाल सकते हैं। बॉयज़ का नंबर क्या होगा, थ्री अपान, दोनों तरीके से निकाल सकते हैं, रेशियो से भी और परसेंटेज से भी। ये हो जाएगा चार एकम चार, चार एकम चार, चार, सिक्स हंड्रेड थर्टी। और गर्ल्स कितनी बनेगी, गर्ल्स की पर रेशियो क्या है, one upon four, one upon four of total. Boys थे three three upon four of total, two hundred ten. दोनों को ऐड करेंगे एट हंड्रेड फोर्टी। तो इस प्रकार अगर हमें जो Quantities की रेशो बताई हुई है कंपैरिजन के लिए, उस रेशो को हम कन्वर्ट कर सकते हैं परसेंटेजेस में। परसेंटेज से भी आंसर निकालेंगे सेम आंसर आएगा, रेशो से भी निकालेंगे सेम आंसर आएगा।
तो इस अगले टॉपिक में हम समझेंगे कि रेशियोज टू परसेंट हो गया, इंक्रीज और डिक्रीज एज परसेंट। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, इसे आप लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.